हेलो स्टूडेंट्स, आइए आज एक्सरसाइज नंबर पाँच जो कि प्रोनाउन पर आधारित है, हम लोग इसको देखते हैं। इसके पहले नाउन का मैं कंप्लीट सभी एक्सरसाइज करा चुका हूँ चार बी तक या हाँ चार सी तक। नहीं देखें तो आप उसको भी देख लीजिए, क्लास ट्वेल्व एक्सीलेंट ग्रामर के नाम से प्लेलिस्ट है, ठीक है। और प्रोनाउन मैं रूल्स और एग्जांपल्स पढ़ा चुका हूँ इसके पहले, अगर आप नहीं देखें तो उसको भी देख लीजिए, उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूँगा ताकि आपको पूरा समझ में आ जाए। तो चलिए देखते हैं, कह रहा है कि fill in the blanks with one of the words. Paper में से दिया फिल इन द ब्लैंक्स माने खाली स्थान में भरो, वन ऑफ द वर्ड्स उन शब्दों में से एक, गिवन इन ब्रैकेट जो ब्रैकेट में दिए गए हैं, अगेंस्ट ईच सेंटेंस प्रत्येक वाक्य के सामने, यानी कि हर वाक्य के सामने कोष्टक में कुछ शब्द दिए गए हैं, उनमें से जो आपको सही लगे ग्रामर के हिसाब से उसको आपको भरना है। तो देखिए लेट के साथ क्या भरा जाएगा, वी की एस, तो आपका आंसर होगा अस। क्या हो जाएगा, अस। क्यों होगा, कारण भी मैं बताता चला हूँ ताकि दिक्कत ना हो आपको। देखिए लेट एक वर्ब है, लेट के बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव केस का प्रोनाउन आता है, तो इसलिए वी हो नहीं सकता, सब्जेक्टिव केस है अस। इस तरह से अगर ना समझ में आए कौन हो सकता है तो ये समझो कौन नहीं हो सकता है, तो भी आपका उत्तर सही हो जाएगा। I know the woman, मैं उस औरत को जानता हूँ, तो अर्थ निकालोगे तो चाइल्ड वाज हर्ट, तो हु माने जो या कौन, हुज माने जिसका या जिसकी या जिसके, हु माने जिसे या जिसको। तो हम अर्थ निकालेंगे तो मैं उस औरत को जानता हूँ जिसके बच्चे को हर्ट माने चोट पहुंची थी, तो हुज माने जिसका होता है, वैसे भी आप जान लीजिए हुज, हु सब्जेक्टिव केस है, हुम ऑब्जेक्टिव, हुज पजेसिव। नाउन के पहले हमेशा पजेसिव केस आता है, इसलिए यहाँ हुज हो जाएगा। तीसरा वाक्य है have you got in your pocket, तो उसमें विच या व्हाट क्या भरना है, तो आप पढ़ोगे तो आप इसका अर्थ क्या निकालोगे, तुम अपने पॉकेट में क्या प्राप्त किए हो, मतलब तुम्हारे पॉकेट में क्या, तो हमें व्हाट आएगा, what have you got in your pocket, तुम अपने जेब में क्या प्राप्त किए हो, मतलब क्या तुम्हारी जेब में क्या है, इसके अंदर इस तरह से, तो क्या आ रहा है, व्हाट लग जाएगा। टेक एनीथिंग, अब यहाँ क्या लगेगा, विच यू लाइक कि दैट यू लाइक. तो ग्रामर का नियम हमारा ये कहता है कि ऑल एनी नथिंग ओनली, इन सभी के साथ दैट लगता है। प्रोनाउन के रूल्स में आप पढ़ेंगे, एक्सीलेंट में दिया है तो उसमें दैट बताया, एनी के बाद हमेशा दैट लगेगा, ऑल एनी दोनों के साथ। तो, तो एनीथिंग है तो भाई दैट लगेगा, इसलिए दैट माने जो, टेक एनीथिंग माने कोई भी चीज़ ले लो, दैट यू लाइक जो तुम चाहो। तो इस तरह से जो कि अंग्रेजी यहाँ एनी के साथ दैट लगता है। अगला है can I do for you, मैं, मैं अब यहाँ व्हाट विच दैट, तो क्या कैसे आप कहोगे can I do for you, तो what can I do for you, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ ना। वैसे भी जैसे आप कोई कस्टमर केयर वगैरह रहता है ना कि मैं कहते हैं भाई आपकी सेवा के लिए तैयार रहते हैं ना, या वेटर रहते हैं, तो आपके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, जो भी कहोगे आप, मैं इसकी आपकी सेवा में तैयार हूँ। तो इस तरह से व्हाट इसमें भरा जाएगा। अगला हम देखते हैं, अगला है, हाँ, this room is for you and, क्या भरा जाएगा, मी भरा जाएगा कि माई सेल्फ भरा जाएगा। तो आपको पता है फॉर आपका प्रीपोजिशन है, तो प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्टिव केस लिखा जाता है, तो यू भी आपका ऑब्जेक्ट ही है, you subject समझोगे तो गलती करोगे, तो इसलिए क्या हो जाएगा, मी, मी हो जाएगा। ठीक, छठवें में मी हो जाएगा क्योंकि भाई ऑब्जेक्टिव केस की जरूरत है यहाँ। अगला है he behaved in such a manner, वह इस ढंग से व्यवहार किया, तो that as which क्या भरा जाएगा, तो सच के साथ या सेम के साथ हमेशा प्रोनाउन मतलब कंजक्शन के रूप में एज लगता है। सच या सेम के साथ क्या लगता है, एज। वह ऐसा व्यवहार किया जैसा I had never hoped, जैसा मैं कभी आशा नहीं किया था, तो एज लगता है। तो ये कॉन्सेप्ट आप जानते रहिए, एक्सरसाइज करते करते आपको रूल्स भी याद हो जाएंगे। अगला है आर यू आस्किंग अबाउट, तो इसमें क्या भरा जाएगा, हु, हुम, विच, तो इसमें भरा जाएगा हुम। तो क्यों, क्योंकि कारण भी बता दे रहा हूँ। Whom are you asking about माने तुम किसके बारे में बात कर रहे हो, हुम माने किसे या किसको। अब एक बात जान लीजिए, अब अबाउट क्या आपका प्रीपोजिशन है, क्यों हुम भरा जाएगा, हु क्यों नहीं, उसको भी जान लो, या विच। तो व्यक्ति के लिए तो हु हुम ही लगता है, किसके बारे में तुम बात करो। अब अबाउट आपका प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद हमेशा ऑब्जेक्ट आता है, तो ऑब्जेक्ट वहाँ है नहीं, तो जो उत्तर आएगा वही तो ऑब्जेक्ट होगा, तो ऑब्जेक्ट के लिए यहाँ हुम लगा दिया गया प्रश्न, तो वही जब यहाँ ऑब्जेक्ट नहीं तो वहाँ ऑब्जेक्टिव केस ही रहेगा। ठीक, मान लीजिए का इसका उत्तर आएगा I am asking about Ravi, मैं रवि के बारे में, I am about asking about him, मैं उसके बारे में बात कर रहा हूँ ना, तो वो चीज़ हिम या रवि जो ऑब्जेक्ट आना चाहिए नहीं है, तो ऑब्जेक्टिव केस का ही, इसलिए इसमें आपको प्रोनाउन लिखना पड़ेगा हुम, जो कि प्रश्नवाचक सर्वनाम है। अगला है बिहाइंड के बाद यहाँ दो कॉलम दिए गए हैं, तो देखिए ही, हिम, आई, मी, इन चारों में से दो भरना है। तो बिहाइंड बाद पहले वाले में आप ही भरोगे कि हिम, तो आपका आंसर आएगा हिम। क्यों? क्योंकि बिहाइंड एक प्रीपोजिशन है, तो प्रीपोजिशन के बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव केस लिखा जाता है प्रोनाउन, इतना ध्यान देना। अगर ये कॉन्सेप्ट नहीं पता रहेगा कि ऑब्जेक्टिव केस लिखा जाता है प्रीपोजिशन के बाद, कभी भी प्रीपोजिशन के बाद से by me, by him, on me, clear, ऐसे लिखा जाता है कि ना कि आई, तो इसलिए यहाँ बिहाइंड हिम लिखा जाएगा। एंड एंड के बाद क्या भरोगे, मी की आई, तो आई सब्जेक्टिव केस हो नहीं सकता, तो me. Behind him and me, इसका अर्थ होगा उसके और मेरे पीछे, वर मेनी सीट्स, कई सीटें थी। ध्यान देना इसमें सब्जेक्ट क्या है, वर किसके लिए अनुसार लगा है, सीट्स के अनुसार लगा है, कौन थी, बहुत सी सीटें। तो यहाँ सीटों की बात किया जा रहा है, जिसके बारे में बात की जाए उसे सब्जेक्ट कहते हैं। तो यहाँ ये आपका मेनी सीट्स आपका सब्जेक्ट है, इसके अकॉर्डिंग वर्ब लगा, भले लास्ट में है, सब्जेक्ट बाद में भी आ सकता है। और इसके बाद बिहाइंड हिम और मी ये आपका ऑब्जेक्ट है। क्लियर।
इसलिए ऑब्जेक्टिव केस। अगला है neither she nor they have brought, न तो वह न तो वे हैव ब्रॉट माने लाए हैं, क्या लाए हैं, अपना अंग्रेजी लिखेगा, हर लिखा जाएगा एक देयर, बताइए क्या लिखा जाएगा, तो देयर लिखा जाएगा। क्यों? क्योंकि ग्रामर का रूल है नाइदर नार से अगर दो कर्ता जुड़े रहते हैं तो तो बाद वाले के अनुसार लगता है प्रोनाउन और वर्ब, तो बाद वाला आपका दे है, सी तो फर्स्ट वाला है, तो दे के अनुसार यहाँ देयर हो जाएगा। आई होप समझ में आ गया होगा। आज की वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो में आपको एक्सरसाइज नंबर छः बताएंगे। और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबा लीजिए ताकि जैसे ही अगली वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। Thanks for watching video. Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा ताकि और भी विद्यार्थियों का भला।